नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सुरमई टाइम्स में। मैं हूँ सिद्धांत त्रिपाठी और आप सभी देख रहे हैं नेशनल इंटरनेशनल। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ नेशनल खबरों की ओर। loksabha चुनाव से पहले कांग्रेस ने दिल्ली कांग्रेस में बदलाव किया है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने अरविंदर सिंह लवली को दिल्ली का अध्यक्ष नियुक्त किया है। इससे पहले अनिल चौधरी के पास ही जिम्मेदारी थी। चौधरी का इस्तीफा पहले ही हो चुका था, लेकिन पहले भारत जोड़ो यात्रा और फिर कर्नाटक चुनाव के कारण नए अध्यक्ष का फैसला टलता रहा। लवली शीला दीक्षित सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। जम्मू कश्मीर से article370 को खत्म करने के खिलाफ दाखिल याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट ने तेरहवें दिन की सुनवाई की। केंद्र सरकार की ओर से solicitor general S D Tushar Mehta ने बताया कि हम केंद्र शासित प्रदेश में कभी भी चुनाव करवाने के लिए तैयार हैं, लेकिन पहले पंचायत चुनाव कराए जाएँगे। बता दें कि 29 अगस्त को ही 12वें दिन की सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से पूछा था कि जम्मू कश्मीर को दोबारा राज्य का दर्जा कब तक मिल पाएगा। इस पर एस जी मेहता ने कहा कि हम इसके लिए कोई निश्चित समय सीमा नहीं बता सकते, लेकिन सरकार से स्पष्ट है कि केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा अस्थायी है। साथ ही मेहता ने बताया कि जम्मू कश्मीर को अस्थायी तौर पर दो यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर और लद्दाख में बांटा गया है। लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश ही रहेगा, लेकिन जम्मू कश्मीर को जल्द फिर से राज्य बना दिया जाएगा। वे गुरुवार को इस बारे में पॉजिटिव स्टेटमेंट देंगे। बाबा अमरनाथ की यात्रा आज 31 अगस्त को छड़ी मुबारक के दर्शन के साथ समाप्त होगी। बता दें कि छड़ी मुबारक भगवा कपड़े में लिपटी भगवान शिव की पवित्र छड़ी है, जो 26 अगस्त को श्रीनगर के एक अखाड़े से बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए निकलती थी। महात्माओं और साधु संतों के साथ 30 अगस्त को वो शेषनाग से पंचतरणी के लिए रवाना हुई थी। आज वो पवित्र गुफा पहुंचेगी और पूजा अर्चना करके दर्शन करेगी। महंत दीपेंद्र गिरी के नेतृत्व में उगते सूरज के साथ उसकी पवित्र गुफा में स्थापना की जाएगी। इसके बाद उसे वापस श्रीनगर स्थित अखाड़े में ले लिया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस साल 5 लाख से ज्यादा श्रद्धालुओं ने बाबा बर्फानी के दर्शन किए हैं। आइए अब नजर डाल लेते हैं कुछ इंटरनेशनल खबरों की ओर। southafrica के जोहान्सबर्ग में एक 5 मंजिला इमारत में आग लगने से 52 लोगों की मौत हो गई। इनमें एक बच्चा भी शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक 40 लोग घायल हैं। इससे मौत का आंकड़ा और बढ़ने का डर है। भारतीय समय के मुताबिक आग सुबह करीब 5 बजे लगी, जिसकी वजह का पता लगाया जा रहा है। घायलों के इलाज के लिए आसपास के अस्पतालों में भेजा जा रहा है। सुरक्षाकर्मी रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटे हुए हैं। सभी लोगों को बिल्डिंग से दूर रहने की सलाह दी गई है। अधिकारियों ने कहा है कि आग को काफी हद तक बुझा दिया गया है, लेकिन जोहान्सबर्ग शहर में इसके असर से इमारत काली पड़ गई है और इससे अभी भी धुआँ निकल रहा है।
अमेरिका के चार राज्यों में इडालिया चक्रवात कहर बरपा रहा है। बुधवार को फ्लोरिडा के बिग बैंग में लैंडफॉल के बाद इस तूफ़ान की वजह से अब तक दो लोगों की मौत हो गई है। ये तूफ़ान फ्लोरिडा के बाद जॉर्जिया, नॉर्थ कैरोलिना और साउथ कैरोलिना की तरफ़ बढ़ चुका है। इसकी वजह से जॉर्जिया और फ्लोरिडा में करीब साढ़े चार लाख लोगों के घरों में बिजली नहीं है। इडालिया तूफ़ान की वजह से करीब 900 फ्लाइट्स कैंसिल हो चुकी हैं। लैंडफॉल के वक्त चक्रवात कैटेगरी चार से कैटेगरी तीन में आ चुका था। इसकी वजह से हवा की रफ्तार 200 किलोमीटर घंटा रिकॉर्ड की गई। मौसम विभाग से जुड़े अधिकारियों के मुताबिक इडालिया फ्लोरिडा के 100 साल के इतिहास का सबसे भयानक तूफ़ान है। तूफ़ान को देखते हुए चारों राज्यों में इमरजेंसी लगा दी गई है। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए जुड़े रहें सुरमई टाइम्स के साथ। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करें।